Hello everyone, my name is Ayaz. स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है wellfresh, जहां आपको हेल्थ केयर, वेलनेस और मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन शेयर की जाती है। तो दोस्त, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप मेरे से जुड़ने के लिए और ऐसी मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन वीडियो आप तक मिलती रहे, इसके लिए आप मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें और बेल आइकन भी टैप करें ताकि मेरे सारे अपडेट चैनल के आपको जल्द से जल्द मिलते रहें। तो चलिए अब video पर आते हैं और आज के टॉपिक को शुरू करते हैं। तो दोस्त, most common disease in winter, सर्दियों के मौसम में होने वाले कुछ common disease जिनके symptoms भी आज आपको बताऊंगा। डिसीज़ के बारे में भी बताऊंगा कि क्या-क्या बीमारियां सर्दियों में हमें अक्सर होती रहती है और इसके अलावा उसके क्या-क्या symptoms हैं जिससे हमें पता चले कि इस तरह की बीमारी हमें हो रही है, ये डिसीज़ हमारे बॉडी में आ चुके हैं। तो उस पर अगर पहले बात करेंगे तो सबसे पहले बात करेंगे दोस्त एलर्जीज़ की। ठंड के मौसम में एलर्जी सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलती है, जो कि कॉमन symptoms होता है, कॉमन बीमारी कॉजेज़ होते हैं जो कि एलर्जी के रूप में होता है, जिसमें आपको बताऊं किस वजह से ये चीज़ आपके अंदर बनती है या फैलती है। उसमें होता है सेंसिटिव इम्यून सिस्टम, आपका इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, सेंसिटिव हो जाता है, जिसकी वजह से ये symptoms आप पे दिखाई देने लगते हैं। और वो symptoms क्या हैं दोस्त, इसके symptoms में पहला रहेगा आई इरिटेशन, आपको आंखों में उलझन सी महसूस होगी, कंजक्टिवाइटिस आंखों में आएगा और आंखों में रेडनेस भी आएगी। ये इसका पहला symptoms है जो अगर आपको दिखाई दे तो समझ जाएं कि आपको एलर्जी के एलर्जी के कॉजेज़ हो चुका है। दूसरा रहेगा दोस्त रनी नोज़, नाक से पानी का बहना। सर्दी इस तरह इस हद तक चली जाती है कि नाक से पानी की तरह नाक बहती है, जिसे रनी नोज़ कहा जाता है। तीसरा रहेगा दोस्तों वाटरी आइज़, आँखों में पानी का निकलना, यानी जब अक्सर बाइक को हम चलाते हैं, ड्राइव करते हैं, तो ठंड के मौसम में जो हवा हमारी आंखों में लगती है उससे आंखों में आंसू निकलने लगते हैं, जिसके जैसे हम वाटरी आइज़ कहते हैं, ये आंखों में पानी पानी सा फैलने लगता है। इसमें चौथा symptoms रहेगा दोस्तों sneezing। Sneezing यानी कि छींक आना, आपको कई बार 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 छींक आएगी तो ये भी एक एलर्जी का symptoms है। पांचवा रहेगा दोस्तों इसमें इची नोज़ एंड थ्रोट, यानी नाक में खुजली होना और गले में खुजली होना, ये भी आपको symptoms दिखाई देंगे। अब बात करते हैं दूसरे डिसीज़ की जो है cold and flu. Cold and flu एक तरह का अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन कहलाता है, अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, जिसके अंदर आपको सबसे पहला फीवर महसूस होगा। फीवर 100 डिग्री से ऊपर का अगर टेम्परेचर आपकी बॉडी का जाएगा फीवर की कंडीशन में, तो वो एक coldandflu का symptoms रहेगा। इसमें दूसरा रहेगा दोस्तों हेडेक, यानी सिर का दर्द होना। अक्सर सिर का दर्द इस हद तक बढ़ जाता है कि हमें बर्दाश्त नहीं होता है, मेडिसिन लेना पड़ती है ऐसी कंडीशन में, तो वो भी एक coldandflu का symptoms है जो सर्दियों में अक्सर होता है।
इसके बाद है दोस्त मोर पेन एंड फटीग, यानी दर्द का बॉडी में ज़्यादा महसूस होना और आपको थकान महसूस होना, यानी शरीर में बहुत ही ज़्यादा दर्द होना, शरीर का टूटना और आपको बार बार थकान महसूस होगी। कुछ थोड़ा बहुत काम करेंगे उसके बाद आपको लगेगा कि अब मैं थक चुका हूँ, आपको रेस्ट की ज़रूरत महसूस होगी। तो ये भी एक symptoms coldandflu का आपको सर्दियों में दिखाई देगा, जो कि coldandflu के डिसीज़ में ही आता है। इसके बाद है दोस्तों ड्राई कफ, यानी सूखे कफ आपको ठसका लगना, यानी ऐसी खांसी होना जिसमें कफ आपको ज़ाहिर तौर पे निकलेगा नहीं खांसने पर, लेकिन वो एक सूखी खांसी के तौर पे आपके गले में इरिटेट करेगा, तो वो ये भी सिम्टम्स आपका coldandflu के डिसीज़ में आएगा। तीसरा रहेगा दोस्तों कंजक्टिवाइटिस, यानी आंखों में गुलाबीपन सा होना, लालपन सा होना, इसे आंखों का कंजक्टिवाइटिस कहते हैं। इसके symptoms में सबसे पहले रेडनेस रहेगा, आंखों में लालपन हो जाना, उसके बाद इचिंग होगी यानी आंखों में आपके खुजली होना, इसके बाद टीयरिंग यानी आंखों से आंसू आएगा आपको, इसके बाद है बर्निंग सेंसेशन, आंखों में जलन सी महसूस होगी इसके symptoms में, जो कि कंजक्टिवाइटिस कॉजेज़ के symptoms कहलाएगा, जो कि ठंड में अक्सर होता रहता है। चौथा common disease है दोस्तों डायरिया। ठंड के मौसम में भी डायरिया होता है, जो कि बच्चों में भी ज़्यादा देखने को मिलता है और अक्सर अडल्ट्स में भी ये प्रॉब्लम होती है और ओल्ड एजेस में ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। ये एक तरह का बैक्टीरिया इन्फेक्शन है जो कि फ्लूइड और वाटर यानी खाने खान पान से भी होता है। इस इसके अलावा यदि आपके अंदर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, ठंड के मौसम में अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं तो आप देखते हैं डायरिया के symptoms आपके अंदर आते हैं, पेट आपका ख़राब होता है और एक पैनिक अटैक यानी बहुत ज़्यादा घबराना, एक पैनिक अटैक आपके अंदर महसूस होता है, तो कई कंडीशन में पैनिक अटैक आने के वजह से आपको डायरिया की बीमारी हो जाती है, यानी दस्त लगने लगते हैं। अब चलिए इसके symptoms की बात करते हैं। जो डायरिया का है बीमारी आपको अगर पहचानना है ठंड के मौसम में अगर आपको हुई है तो उसके symptoms क्या महसूस होंगे आपके शरीर में। इसमें सबसे पहला रहेगा दोस्तों लूज़ मोशन। जाहिर सी बात है डायरिया में लूज़ मोशन सबसे ज़्यादा मतलब हंड्रेड परसेंट कॉज होता है कि लूज़ मोशन से ही आपको अंदाज़ा मिल जाता है कि आपका पेट अब ख़राब हो चुका है, डायरिया के सिम्टम्स आ गए हैं आपके अंदर। दूसरा रहेगा दोस्तों दर्द होना पेट में, पेन इन एब्डोमेन, पेट का दर्द होना एक डायरिया के symptoms में भी आ सकता है। अगर जब तक लूज़ मोशन ना हो तो वो जाहिर है वो एक कंट्रोल लिमिट तक रहता है। तीसरा रहेगा दोस्तों नोजिया। नोजिया यानी मतली जैसा आना, उल्टी होती नहीं है लेकिन आपका मन करता है कि मुझे उल्टी होने वाली है या उल्टी हो जाएगी, ऐसी कंडीशन को नोजिया कहते हैं, जो कि डायरिया के symptoms में ठंड के मौसम में महसूस होता है। चौथा रहेगा दोस्तों फीवर का अक्सर हो जाना, यानी फीवर की पॉसिबिलिटी रहती है कि आपको डायरिया दस्त के साथ साथ एक फीवर भी महसूस होगा, शरीर में भारीपन और जोड़ों में दर्द भी आएगा, जिससे डायरिया के symptoms में ही इंक्लूड करेंगे हम। पांचवा common disease है दोस्तों सिर का दर्द होना। ठंड के मौसम में अक्सर सिर का दर्द होता है, जिसमें आप देखेंगे symptoms में आपको इमोशनल और फिजिकल स्ट्रेस को इंक्लूड करते हैं, यानी आपके अंदर एक इमोशनल और फिजिकल स्ट्रेस से अगर आप जूझते हैं तो ठंड के मौसम में सिर का दर्द और बाकी मौसमों में भी सिर का दर्द जाहिर सी बात है आप में होता है। दूसरा रहेगा दोस्तों इसमें फटीग, थकान। थकान आपको महसूस होगी, जिसके वजह से आपको सिर में भी दर्द होगा और काम करने का बिल्कुल भी इच्छा नहीं होगी, सिर्फ आपको रेस्ट की ज़रूरत पड़ेगी, ऐसा आपको महसूस होगा। तीसरा रहेगा दोस्तों इसमें इरेगुलर स्लीप। अगर आप टाइम से सोएंगे नहीं, आप अपने स्लीपिंग साइकिल को मैनेज करके नहीं चलेंगे, मतलब नींद को अच्छी तरह से नहीं लेंगे, इरेगुलर स्लीप करेंगे, तो भी आपके सिर में दर्द हो सकता है, जो कि ठंड के कॉमन डिसीज़ में आता है। चौथा रहेगा दोस्तों स्किपिंग मील्स, यानी अगर आपका खाने पीने का रूटीन ठीक से नहीं रहेगा, आप अपने खाने को स्किप करते जाएंगे, यानी जैसा कि दिन का खाना है उसको कभी आपने स्किप कर दिया, रात में ही पूरा खाना खा रहे हैं, या कभी रात के खाने को स्किप करके थोड़ा नाश्ता ले लिए, तो भी ये आपको सिर दर्द के symptoms में आएगा। अगर ठीक से खाना नहीं खाएंगे, पेट भरा नहीं होगा, तो हो सकता है एसिडिटी बने, जिसके वजह से भी आपके सिर में दर्द हो सकता है, जो ठंड में कॉमन होता है। पांचवा रहेगा दोस्तों अल्कोहल। अगर आप अल्कोहल लेते हैं, बहुत ज़्यादा लेते हैं, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसान है। अगर ठंड के मौसम में अल्कोहल लेना है आपको, तो इसमें जाहिर सी बात है सिर का दर्द होना एक common disease है जिसको आपको छोड़ना पड़े। छठवां common disease है दोस्तों इसमें नोजिया एंड वॉमिटिंग, यानी कि मतली आना आपको और उल्टी का होना। ठंड में <clears throat> एक ऐसा डिसीज़ होता है common disease जिसमें आपको उल्टी मतली महसूस होती है और आपको इसके अलावा उल्टी भी हो जाती है अक्सर ऐसे केसेस में, जिसमें पहला सिम्टम जो देखिएगा दोस्तों मोशन सिकनेस। मोशन सिकनेस की वजह से ये कॉज आपको होगा। आप अगर बस में ट्रैवल करते हैं, कार में ट्रैवल करते हैं, तो आपको मोशन सिकनेस की वजह से थोड़ा सा मतली, जी मतलाना या उल्टी होना ये कॉमन देखा जाता है, जो कि common disease ठंड के विंटर का कहलाएगा और जिसका नोजिया एंड वॉमिटिंग ये मोशन सिकनेस की वजह से आपके अंदर होगा। इसमें दूसरा आएगा दोस्तों ड्रिंकिंग टू मच अल्कोहल, यानी बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम करना, अल्कोहल पीने से ये बीमारी होती है, कॉमन सी बात है ठंड में नोजिया एंड वॉमिटिंग यानी जी मतलाना और उल्टी भी हो सकती है। तीसरा रहेगा दोस्तों morning sickness in pregnant women, यानी प्रेगनेंसी के समय लेडीज़ को मॉर्निंग सिकनेस की वजह से उल्टी होना और जी मतलाने की परेशानी ठंड में होती है। और इसमें चौथा symptoms रहेगा दोस्तों कि कुछ बीमारी होने पर या फीवर की कंडीशन आने पर अगर जो हम एंटीबायोटिक लेते हैं डॉक्टर द्वारा प्रेस्क्राइब किए जाने पर, तो वो एंटीबायोटिक की वजह से भी हमें मतली आ जाती है कभी या उल्टी जैसा महसूस होता है। इसके अलावा बर्थ कंट्रोल टैबलेट, यानी बर्थ कंट्रोल टैबलेट जो डॉक्टर द्वारा प्रेस्क्राइब की जाती है वुमेंस को, तो उसको टेक करने से भी अक्सर उन लेडीज़ को मतली आती है या उल्टी के symptoms दिखाई देते हैं। तो ये कुछ छः, हाँ जी, ये कुछ छः मैंने most common disease के बारे में और उसके symptoms के बारे में आपको बताया हूँ जो ठंड में अक्सर होते हैं, जिसके ट्रीटमेंट के लिए आप अपने अच्छे बेस्ट फैमिली डॉक्टर से कंसल्ट करें। अगर ऐसे symptoms दिखाई देते तो समझ जाएं ठंड में ये कॉमन होने वाली डिसीज़ जो कि allergy, cold and flu, conjunctivitis, diarrhoea, headache और उल्टी मतली होना, ये ऐसे symptoms अगर दिखाई देते हैं, इसके symptoms दिखाई देते हैं इन डिसीज़ के, तो आप ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें और अच्छी मेडिसिन उनसे प्रिस्क्राइब करवाएं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो, कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो, तो ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक करना, चैनल पर बने रहिए और इसी तरह जुड़ने के लिए चैनल पे और ऐसी वीडियो पाने के लिए आप ज़रूर चैनल को SUBSCRIBE भी करें और बेल आइकन भी टैप करें। तो अब दीजिए मुझे इजाज़त, मिलते हैं आपसे फिर अगली वीडियो में। तब तक आप रहिए healthy, aware and now good bye.